नमस्कार वेब दुनिया की भटापट बुलेटीन में आप सबी का सुवागत है नज़र डालेंगे आज की खास ख़बरों पर कर्मचारी भविश्य नीदी संगठन ने 2022-23 के लिए EPF पर 8.1% की ब्यास दर निर्धारित कर दी गतवर्ष EPF ने 8.1 की दर से ब्यास दिया था इस फैसले से प्राइबिट सेक्टर में काम कर रहे करीब 6 करोड लोगों को फायदा मिलेगा पंजाब हर्याडा हाई कोट ने लिए चार्ट जूपिटी की मदद खुरूरतापुर्ण हमला के मामले में जमानक को लेकर दुनिया किराय जानने के लिए दालत ने सुनवाई के दौरान लिए चार्ट जूपिटी की मदद में कहा इस साल किस मार्श तक एच थ्री एंटू वाइरस के कोल 1317 नहीं मामले सामने का इंफ्लुएंजा के मामले में प्रबंधन के लिए राजियों को सहायता देने के लिए विमिन कदम उठाएगी राहुल और अडानी के मुद्धे पर एक जूट रहा विपक्ष दूसरे को टार्गेट करने से बचेगी विपक्षी पार्टिया शिरसेना नेता संजराउत की राहुल से बात सावरकर के मुद्धे पर दोनों पर थे मत्वेद दिले के मुखे मंत्री अर्विन के इजरिवाल ने पीए मोधी को बताया सबसे व्रस्ट पार्टी तीस मार्च से देश भर में शुरू करेगी मोधी हटाव देश बचाव अभ्यान 11 भाशाओं में लगाया जाएंगे पोस्टर सांसदी के बाद अब राहूल गांधी से चीने का बंगला राहूल ने लोग सबसर चिवाले को बेज़ा नोटीस का जवाब कॉंग्रेस अध्यक्षिक खडगे ने अपने बंगले में आने का दिया उपर वैब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भाड से बचे, मास्क पहने वज सैनेटाइजर का इस्तमाल करे साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करे केंदर शासित प्रदेश लद्दाख में सुभा करीब 10 बच कर 47 मिनट पर भुकम का जटका महसूस किया गया, रियक्टर स्केल पर इसकित्य व्रता 14.3 आगे गे भुकम का केंदर लेह शहर के 166 किलोमेटर उत्तर में 105 किलोमेटर की गहराई पर जा रही एक बस मंगलवार को केरल के पथानम थिट्टा जिले में एक गहरी खाई में गिर गई हाथसे में कम से कम 62 लोग घायल हो गए गुजरात के कॉंग्रिस विधाया कनंत पटेल पर 99 रुपे का जुर्माना 2017 में नौसारी में छात्रों की विरुद प्रदर्शन के दौरान प्रदानमंदरी नरेंद्र मोदी की तस्वीर पारने का रोग पंजाब सरकार ने पंजाब एम हरियाड उचने आयाले में कहा लगावादे अमरितपाल सिंग को जल्दी ही पकड़ लिया जाएगा पोलिस न अठारह मार्च को पंजाब में अमरितपाल और उसकी संगठन वालिस पंजाब देके सदस्यों के खिलाब कारवाई शूरू की अमरितपाल उसके बाद से लापदा है बंबय उचने आयले ने कहा अवारा खुत्तों से नफरत करना या उनके साथ क्रूर वेवहार करना सब्समाज के वक्तियों से स्पिकार्य नहीं है एक महिला की आचिका पर हाई कोट की अटिप पड़ी मद्यप्रदेश में किसानों के बच्चों को मिलेगी ड्रोन से खेती करने की ट्रेनिंग के आब ने इचने योजना पर लगाई मुहर 6,000 युवा किसानों को दिया जाएगा प्रशिक शर्व डीमेट खाताधारकों को सेबी की राहत सेबी ने डीमेट खाताधारकों के लिए 9 मिनी के नाम देने की समय सीमा 30 से तंबर तक बढ़ाई एक दिन की तेजी के बाद शियर बाजार में गिरावट संस 14 संग तूटकर 57,614 अंग पर हुआ बन निफ्टी भी 24 संग तूटकर 16,952 पर हुआ बन रवीलिंग रेस के साथ मालक्षमी का नाकलेस पहनने पर तापसी पन्नु पर भढ़के हिंदुबादी संगठान इंदुआर में तापसी पन्नु के खिलाब शिकायत दर्ज अक्ट्रिस पर लगा अश्रलीलता फालाने और हिंदु देवी देवताओं के अपमान कर निकारो अज़े देवगन की फिल्म मैदान के टीजर की रिलीज डेटा ही सामने 30 मार्च को फिल्म भोला के साथ सिनेमा घरों में रिलीज होगा बैदान का टीजर बैदान 20 जून को सिनेमा घरों में होगी रिलीज यथे आज के फटापट बुलेटें और सिंग ताज़ा अपडेट के लिए बने रहे मारे साथ एन की विजट करें वेब दुनिया पर वेब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भार से बचे मास्क पहने वह सैनेटाइजर का इस्तमाल करें साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करें